जिद्दी मोटापा, कमर, पेट की चर्बी, डायबिटीज, जोड़ों में दर्द, कमर या घुटनों का दर्द का पावरफुल इलाज। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औषधि के बारे में बताएँगे जो दो चीजों से बनेगी और यदि आप इसका प्रयोग कर लेते हैं तो आपके शरीर की सिर से लेकर पैर तक सभी बीमारियाँ कंट्रोल में होंगी, या फिर यूँ कहें कि एडी से चोटी तक आपका शरीर बिल्कुल निरोगी हो जाएगा। दोस्तों, वो औषधि आपकी बनेगी दो चीजों से, कलौंजी और अजवाइन से। दोस्तों, कलौंजी एक तरह का बीज है, इसे इंग्लिश में nigella stevia कहते हैं। दोस्तों, भारत के लगभग हर किचन में कलौंजी आपको मिल ही जाएगी। दोस्तों, कलौंजी से आप शरीर की हर समस्या का इलाज कर सकते हैं। खासतौर से बाल संबंधी अगर आपको परेशानी है तो आप इससे बिल्कुल निजात पा सकते हैं, क्योंकि एक बेहद कारगर औषधि है। दोस्तों, इसका देसी नाम है मंगरेला या फिर प्याज के बीज के रूप में भी आप इसे जानते हैं। ये लगभग सभी भारतीय घरों में पाई जाती हैं। दोस्तों, काले रंग की छोटी-छोटी कलौंजी को इंग्लिश में nigella stevia कहा जाता है। तो आप इस तरह से nigella stevia को देख सकते हैं। इस तरह से ये दिखाई देती है कलौंजी। और दोस्तों, आज की औषधि में दूसरी चीज है अजवाइन। अजवाइन भी छोटे-छोटे बीज होते हैं अजवाइन के, और यदि आप अजवाइन का प्रयोग करते हैं तो इससे पेट की सत्तर तरह की बीमारियों को आप दूर कर सकते हैं, क्योंकि पेट की बीमारियों में ये एक रामबाण इलाज है। इसका सेवन करने से आपके पेट में दर्द है, गैस है, उल्टी, खट्टी डकार या एसिडिटी, वो सब सही हो जाएगी। दोस्तों, अजवाइन, काला नमक और सूखे अदरक को पीसकर यदि आप एक चूर्ण सा तैयार करते हैं तो इसको खाने के बाद इस चूर्ण का सेवन करने से आपकी जो गैस की समस्या दूर हो जाएगी। तो ये तो बात रही अजवाइन, काला नमक और अदरक की, लेकिन मैं यहाँ आपको बता रही हूँ आज इस वीडियो में अजवाइन और कलौंजी से बनने वाली औषधि। दोस्तों, आपने क्या करना है औषधि बनाने के लिए, रात को आपने एक कांच की गिलास में एक चम्मच अजवाइन लेनी है, एक चम्मच आपने कलौंजी लेनी है। इन दोनों चीजों को आपने भिगोकर रख देना है पानी से। रात भर के लिए इसे भिगोकर रखा रहने दें। सुबह आपने क्या करना है, खाली पेट आपने इसका सेवन करना है, यानी आपने इस पानी के समेत इनका काढ़ा बना लेना है दोनों चीजों का। आप इसमें थोड़ा सा पानी और भी ऐड कर सकते हैं और इसको अच्छे से पका सकते हैं। जैसे दो तीन उबाल आने के बाद आपका काढ़ा सा तैयार हो जाएगा। ये आपने इसका या तो छान कर सेवन करना है या फिर अगर बिना छाने भी आप इसका सेवन करते हैं तो वो भी आपके लिए काफी फायदेमंद है, क्योंकि आपको सारे के सारे गुण मिल जाएँगे अजवाइन और कलौंजी के।
दोस्तों, यदि आपको बालों की कोई भी समस्या है, बाल झड़ रहे हैं या फिर ग्रो नहीं कर पा रहे हैं या गंजापन आ गया है या फिर दो मुँहे बाल हैं या रूसी है बालों में, तब आपने इस औषधि का सेवन करना है कि बाल बिल्कुल सही हो जाएंगे। या फिर आप कलौंजी के ऑयल का भी प्रयोग कर सकते हैं, उससे भी आपको काफी फायदा मिलेगा। दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज है, डायबिटीज में भी काफी मदद करेगी आपकी डायबिटीज को कंट्रोल करने में। और जोड़ों में दर्द रहता है, गठिया है आपको या घुटनों में दर्द है, कमर में, बाजू में या हाथ पैर कलाई कंधा कहीं पर भी आपको बॉडी पेन है, वो आप सब इससे सही कर सकते हैं। दोस्तों, कमर में दर्द रहता है वो भी इससे बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि कमर दर्द के लिए भी एक पावरफुल औषधि है। और दोस्तों, यदि आप पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं, बाजू की चर्बी को कम करना चाहते हैं या टांगों की चर्बी को कम करना चाहते हैं, तब भी आपका जो मोटापा है जिद्दी, इससे बिल्कुल सही हो जाएगा। आपने इसका सेवन करना है, इसका काढ़ा बनाकर। यदि दोस्तों आप 10 दिन भी इसका सेवन कर लेते हैं तो आपको भरपूर फायदे मिलेंगे, सारी की सारी बीमारियां आपकी कंट्रोल में आ जाएंगी। और दोस्तों, आप इन दोनों चीजों को दोस्तों गर्म पानी के साथ भी सेवन कर सकते हैं। यदि आप भूल जाएं भिगोना और आपके याद ना रहे भिगोना, तो आपने क्या करना है, इसका एक चम्मच लेना है, यानी आधा चम्मच आप अजवाइन का लें, आधा चम्मच आप कलौंजी का लें, दोनों को आपने मिक्स करके गर्म पानी के साथ सेवन करना है। दोस्तों, खाली पेट अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपका जिद्दी से जिद्दी मोटापा, कमर दर्द, पेट दर्द, पेट की चर्बी, डायबिटीज, जोड़ों में दर्द, ये सब सही हो जाएंगे और बालों की भी प्रॉब्लम आपकी सही हो जाएगी। तो दोस्तों, इतने सारे फायदे मिलेंगे हमें इस एक औषधि से। दोस्तों, आप भी अपने घर में इस औषधि को बनाएं, क्योंकि ये बनाना भी बिल्कुल आसान है, तो आपको काफी फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना और इस वीडियो का फायदा भी जरूर उठाना। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों।